भारत की पूर्व प्रधान मंतरी इंदिरा गांधी की पुन्यतिति के आवसर पर कॉंग्रेस पार्टी की ओर से किसान अधिकार बचाओं के रूप में मनाय गया जिसका चलते कर नाल के लगु से चिवालने के सामने कॉंग्रेस जनों ने इकठा होकर इंदिरा गांधी एवं वल्लब भाई पटेल के चित्र पर पुश्प अर्पित कर उन्हें शद्धान जली दी मौजुदा के अंदर सरकार द्वारा किसानों के अधिकारों के साथ कुठारा घहत करने के लिए जो तीन काले कानून किसानों पर थोपे जा रहे हैं उसके विरोध में सरकार की निंदा की गई एवं नारे बाजी की गई इस मौके पर राजवीर सिंग चोहान कॉंग्रेसी नेता ने कहा कि कॉंग्रेस के प्रदेश अद्धिक्ष कुमारी शैलजा के आवान पर पूरे प्रदेश में इंदिरा गांधी की पुन्यतिती को किसान अधिकार बचाओ के रूप में मनाया जा रहा है इस मौके पर उन्होंने बताया कि इंदिरा गांधी ने देश के लिए अपनी कुर्बानी दी है और अब कुमारी शैलजा के आवान पर सभी कॉंग्रेसी जन किसानों के अधिकार बचाने के लिए एक जुट हो चुके हैं आगामी दिनों में कई बड़े कार्यकर्मों की रूप रेखा भी तयार की जा सकती है आपको बता देगी कॉंग्रेस पार्टी केंद्र की सरकार द्वारा लाए गए तीन किसान विरोधी अध्या देशों का लगातार विरोध कर रही है और समय समय पर धरना प्रदर्शन कर अपना विरोध दर्ज करवा रही है इसी कड़ी में करणाल के लगु सच्चिवाले में भी बड़ी संक्या में कॉंग्रेसी जनों नहीं कठा होकर पूर्व प्रदान मंत्री इंदिरा गांधी की पुन्यतिती को किसान अधिकार बचाओ के रूप में मनाया साथी सरकार के विरोध में नारे बाजी की गई एवा मिंदिरा गांधी द्वारा देश के विकास के लिए किये गए कारियों को याद किया गया किसान अधिकार दीवस मनाया रहा है किसान अधिकार दीवस के रूप में हम आज दमने पर बैठे हुए है क्योंकि किसानों के साथ जो निजाय जो हरी है उनको जो है वो क्या बोलते हैं उसको MSP नहीं दे जारी है MSP के में मुद्धा किसानों का और कांगरस का यही है कि किसानों को MSP तो जरूर मिलनी चाहिए में जो मुद्धी जाय है कांगरस में दो लफज लिखे हैं विए हमें किसानों का MSP मिलनी चाहिए किसानों को यही मुद्धा है, हमें MSP जरूर मिलनी चाहिए, कोई उसकर दिकार के लिए हम यहाज कठे हुए हैं, और इसलिए हम चाहते हैं किसान किसी तरह से जीवत रहे, यह नहीं मुसान नहीं मरे ना, तो भी हमारे देश के अंदर इतने किसानों की पिछे फसले बरबाद होई हैं, इतने लोगों अब खुद दसी करी हैं, इस तो कोई अंतर ही है, और वो किसी मीडिया पर एक जख़बार में कहीं भी नहीं आ रहे हैं, कांग्रस के कारे करता और बूद बूद जिला पदा दिकारी आम माननी है, श्री कुमारी शैलजा जी के आवान बारून के न शर्षान नर्देश पर जहां कत्रीद हुए हैं, हमारे स्वर्गिये परदान मंत्री श्री मती इंदरा गांदी जी और सरतार भलव बाई पटेल जी के जखने ठीठी पर सुबहुंत krs कारे करता को तक बहुत भहुत भार है कि वह आज श्री परकिये श्री मती इंद्रा ग प्रिस्वाइब प्रिस्वाइब गांडी जी की पूर्नेती थी और वलब भाई पतेल जी की जनम जयनती पर बुश्वार भिट किये हैं और किसानों का जो मुदा है उसको लेकर के आज सभी लोग यहां सेक्टर बारा में इकठे हुए हैं और MSP जो पार्टी बीजेबी पार्टी ने किसानों के खिलाफ जो कानून लागू किये हैं उसका विरोध करते वे हम सब यहां परिक आज किसले कठे हुए हैं पोई लंबा ना करो सब्सक्राइब को अब यहां आज करते हमारे प्रटाजी जोगिंदर जी अपने अंदर कुमार अगी जी, कुछरे भाई सभी, राजविर चौहान जी, निरेश चौहान जी, all our respected brothers, with folded hands, we pray to God that such type of leaders always should be present in our souls and we should teach the lessons as she has given the full contributions, full confidence to the nation and we require of such type of leaders in the Congress party, there is a deed for कुमार अगी जी, पर्देश की अध्याद, बैनकुमारी शेलजा के दिशान सार, पर्देश उनसार, हमारी पूरो परदान मंत्री, आरेन लेडी, सिर्मती इंद्रा गांदी जी कि सहादत दिवस ग्रूप के में मना रहे हैं हम, क्योंकि उन्होंने परदान मंत्री होते हुए, पर्देश के लिए अपने जीवन की सहादत दी और उन्होंने अपने जीवन का अंतिम समय से एक दिन पहले, पूरे हिंदुस्तान में नहीं वर्ड में एक मैसिज दिया, उन्होंने कहा कि इस देश के लिए इंदुस्तान के लिए इंदुस्तान के विकास के लिए इंदुस्तान के ग्रीब जंता के लिए इंदुस्तान के किसानों के लिए मेरे एक खून का एक एक कत्रा इन सभी के देश के काम आएगा और उसके आज सही ती उसके रूप में हम इसको उस रूप में मना रहे हैं कर्षाइब आपने प्रिये नेताओं को अमेशा याद रखना है समय समय पर तो हम अपने नेताओं को समय समय पर याद करते रहते हैं इंद्रा गंदी जी और पटेल जी को याद करना साथ में किसानों का भी मेसिज दा जवेंट जो आज गल चली रहा है मुद्दा तो बार- और उन्हें हम यही कहते हैं कि कॉंग्रेस पार्टी को संगर्ष करके आगए लेना है राज में लेना है सभी कारिये करता हर कारिये करम में हिस्सा लेते हैं चुनाव बडोदा में बीजी हैं कुछ लोग वाएं कुछ ही आएं तो यह चलता रहेगा थन्यवाद ऐसे ही लेटेस को बरेपाने के लिए बेल इकन को क्लिक कर हमारी चैनल को लाइब शेयर और सुब्सक्राइब करें थन्यवाद कुछ एंटर्प्राइब